ओम सिरी गनेशाय नमा दोस्तो एश्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हाड़ दिक स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 29 मई सौंबार की रासी फलक के बारे में कीह दिन मीन रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन जो से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिश और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अप आज के दिन को रिवी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सस्क्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सकें चैनल दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मीन रासी वालों के लिए सौंबार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज आप पिछली कुछ कमियों से सीख ल कोशित से लोगों के साथ संबंदों में आश्चर्य जनक सुधार आ जाएगा दोस्तो आज प्रतिष्ट लोगों से भी मुलाकात लाबदायक और संबान जनक रहेगी तथा उनके साथ समय व्यातित करना और सामाजिक गतिविदियों में भाग लेना आपके व्यक्तित में और अधिक निखार लाएगा आज रुके हुए काम बन सकते हैं उन पर अपना ध्यान अधिक केंदरित रखें आज घर में कोई मांगलिक कारेशंपन होने की भी संभावना है जिससे परिवार में प्रसंदता का माहौल रहेगा साथ ही आज का समय आपके लिए कुछ नई उ बोजनाओं को सुरू करने से पहले एक बार पुनहें उस पर सोच विचार अवश्य करें आज आपको कोई महतपउन कारे की सूच ना मिलेगी उसे नजर अंदाज बिलकुल ना करें दोस्तो आज आपके साथ कुछ ऐसा घटित होने वाला है जिससे आपको लगेगा कि किसी का आसिरवाद आपके उपर है अपने प्रतिभाओं को पहचाने और पूरी उर्जा के साथ अपनी दिंचरिया वेकार प्रणाली पर ध्यान केंदरित रखें दोस्तो रिष्टेदारों का घर में आज आगमन होगा आप सी मेल मिलाप घर में खुसियां और सुकून लेकर आ दोस्तो आज वरिष्ट तथा अनुबवी लोगों से सला लेने में आप परेज ना करें उनका मार्ग दर्शन वे सयोग आपके मनोवल को और अधिक बढ़ाएगा व्यर्थ की बाहरी गतिविदियों में समय नश्ट आप ना करें नकारात्मक प्रवर्ती के लोगों से दू द्यान हानी की भी आज संभाव ना है विध्यारती अपनी पड़ाही के प्रती और अधिक ध्यान केंद्रित रखें आज खर्चों की बहुत अधिकता रहेगी इससे आर्थिक इस्तिती डगमगा सकती है इसलिए बजट बनाकर चलना जरूरी है कभी-कभी आपका एहम और क पूर्ण श्वयभाब परिस्तितियों को दूसित कर सकता है इस बात का आप ध्यान अवश्य रखें दोस्तों साथ साथ अपने सुब चंतकों पर किसी भी प्रकार का विचार विमर्श करने से उचित हल प्राप्त हो सकता है घर के बड़े बुजर्गों की देखवाल में भ काम बहुती आसानी से बन जाएंगे आज रूपे पैसे का लेंदेन ना ही करें तो अच्छा है दोस्तों अपनी बजट को ध्यान में रखकर आप खर्च करें कोई पैत्रिक संपत्ती संबंदित मसला उठने से हलकी फुलकी नोक जोक हो सकती है विवेक और समस्दारी से दोस्तों परिवार के साथ मनोरंजन संबंदित कारों में समय आज व्यतित होगा प्रेम संबंदों में भी नजदी की आएंगी आपकी व्यस्तता के कारण जीवन साती का परिवार के लिए पूर्ण सेयोग रहेगा जिसकी वज़े से आपके आपसी संबंदों में काफी मध पति-पतनी के संबंद खुसनुमा रहेंगे। पति-पतनी के संबंद खुसनुमा रहेंगे। पति-पतनी के संबंद खुसनुमा रहेंगे। वेवसाइक गति-विद्यो को सुचारों रूप से चलाने के लिए करमचारियों के सुझाव को आप अधिक ध्यान में रखें। जिससे आप बहतरीन निर्न ले पाएं। ना करें कोई इसका नाजायज फायदा उठा सकता है। नोकरी पेसा व्यक्तियों की उनके उचित काम के लिए तारीफ और साख बनेगी जिससे उनका मन काफी प्रसन रहेगा। दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वारा है। दोस्तो आज आपका स्वास्त बहुती अच्छा रहेगा। परंतु जादा काम के दवाब की बज़े से पैरों में दर्द और ठकान महसूस हो सकती है। इसलिए आप सैयमित दिनचरिया रखें। इसके लिए दोस्तो आप अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए रोजन योग करें, वैयाम करें, स्वस्त रहें। दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेशोपाय क्या है। दोस्तो आज आप इशनान आदी से निर्वत्र होने के बाद उत्तर दिसा की तरफ मुह करके भगवान शिव के शिव रक्षा स्रोत का पाट अवस्य करें। और ऐसा करने से भगवान भोलेनात के आशिरवाद से आपको अवस्य ही लाब प्राप्त होगा। सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जै भोलेनात अवस्य लिखें और वीडियो को लैक करना ना भूलें धन्यवाद।